हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका foodzlife में। आज हम शेयर करने वाले हैं नींबू मिर्च अदरक का एकदम टेस्टी और चटपटा achar. ये achar आप एक बार बनाकर रख लेंगे ना, सालों साल एंजॉय करेंगे, ये ख़राब नहीं होता। इस वीडियो के अंदर हम आपको वो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करेंगे जिससे आपके कोई भी achar होंगे आप उसे अच्छे से प्रिजर्व कर पाएंगे, फंगस लगने से बचा पाएंगे। ये नींबू मिर्च और अदरक का रसीला achar, ये थोड़ा सा स्वीट, थोड़ा सा टैंगी और थोड़ा सा तीखा और चटपटा है। ज़रूर ट्राई कीजिए और रेसिपी अच्छी लग जाए तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और यदि आप ये वीडियो फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो आप हमें यहाँ भी लाइक एंड फॉलो कर सकते हैं। तो आइए बनाना देखते हैं ये टेस्टी चटपटा सा achar. इस achar को बनाने के लिए हमने यहाँ पर 300 ग्राम के करीब ताज़ी हरी मिर्च ली है। ये डार्क ग्रीन कलर की तीखी हरी मिर्चियाँ हैं। यदि आप कम तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ी सी मोटी वाली हरी मिर्च चूज़ कीजिएगा। मिर्चियों को अच्छे से वॉश कर लेना है, उसके बाद इन्हें सुखा लें और उसके बाद इनके डंठल इनसे अलग कर दें। डंठल achar को स्पॉइल कर सकते हैं। मिर्चियों को अपने मनपसंद आकार में काटें। इस achar को जूसी और चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर हम नींबू ऐड करेंगे। हमें achar के लिए कागदी नींबू का इस्तेमाल करना होगा। कागदी नींबू की स्किन एकदम पतली होती है और जूस ज़्यादा होता है। एकदम फ्रेश नींबू और मिर्च का इस्तेमाल कीजिएगा। नींबू वजन में 400 ग्राम के करीब है। मिर्चियों को अपने मनपसंद टुकड़ों में काट लें। हमने यहाँ पर छोटे टुकड़े किए हैं, आप इन्हें लंबाई में स्लिट कर सकते हैं, दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। मिर्चियाँ कट कर तैयार हैं। सेम इसी तरीके से हम नींबू के भी छोटे टुकड़े करेंगे, लेकिन इन्हें छोटे टुकड़ों में डिवाइड करने के पहले इनका जूस इनके छिलकों से अलग कर लेंगे। इनके छिलकों में हल्का सा जूस बाकी रहना चाहिए। इस तरीके से आपने इनका जूस अलग करना है। नींबू का जूस हमें मिल गया है काफ़ी सारा। अब हम नींबू के छिलकों को छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर लेंगे। एक नींबू के आप आठ टुकड़े कर सकते हैं या फिर चार या फिर छः। कुछ नींबू का जूस हमने नहीं निकाला है, इन्हें हमने साबुत ही जूस के साथ कट किया है लगभग आठ टुकड़ों में। दोस्तों, यहाँ पर हमने नींबू और मिर्च को पहले अच्छे से धोकर सुखा लिया था, उसके बाद इन्हें हमने इस्तेमाल किया है achar के अंदर। नींबू मिर्च कट कर तैयार है और इन्हें एक गहरे बोल में शिफ्ट कर लेंगे। अब नींबू और मिर्च के अंदर हम नमक ऐड करेंगे। नमक प्रिजर्वेटिव का काम करता है, नमक achar को ख़राब होने से बचाता है। ढाई बड़े चम्मच नमक ऐड करेंगे। आप इसके अंदर नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ajwain ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच। नींबू का रस ऐड कर लेंगे इसके अंदर और जो बीज रह गए हैं इन्हें हम निकाल देंगे, डिस्कार्ड कर देंगे। बीज इसके अंदर हम नहीं ऐड करेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इन सभी चीज़ों को इसी बोल के अंदर छोड़ देंगे सॉफ्ट होने के लिए लगभग 24 घंटे या फिर 48 घंटों के लिए। इन्हें हर रोज़ ढक्कन हटाकर दो से तीन बार चला दें, ऊपर नीचे कर दें। इस बोल को यदि आप धूप में रखते हैं तो और अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आइए तब तक इनके मसाले देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ मसाले जाएंगे इस achar के अंदर और यह achar बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है इन मसालों के साथ। एक चौथाई छोटे चम्मच ajwain ऐड करेंगे, आधी छोटी चम्मच के करीब मेथी दाना, एक चौथाई छोटे चम्मच जीरा, तीन बड़े चम्मच पीली सरसों ऐड करेंगे इसके अंदर, yellow mustard seeds, और तीन बड़े चम्मच हरी वाली सौंफ ऐड करेंगे। तो इन सभी मसालों को एक पैन के अंदर हल्का सा सेक लेंगे। इनमें से एक अच्छी सी खुशबू आने तक इन्हें सेकेंगे ताकि इनकी नमी या फिर मॉइस्चर निकल जाए और ये achar को स्पॉइल होने से बचा लें। मसालों का कलर चेंज हो चुका है, ये सिक चुके हैं। अब हम गैस की आंच को बंद कर देंगे और इन्हें दरदरा सा पीस लेंगे। हमारे मसाले ठंडे हो चुके हैं, इन्हें हमने पीस लिया है और इन्हें कोर्सली पीसा है। आइए इधर देख लेते हैं नींबू और मिर्च का क्या हाल है। 24 घंटे बीत चुके हैं, इन्हें हमने बराबर ऐसे अलट पलट दिया था ताकि नीचे ऊपर जूसेस में सारे टुकड़े डिप हो सकें। और यहाँ पर देख सकते हैं आप, नमक और नींबू का जूस है और इसके अंदर ये मिर्चियाँ डिप होकर कैसे अपना कलर चेंज कर चुकी हैं। ये मिर्चियाँ मैच्योर हो चुकी हैं और नींबू के छिलके भी हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच हींग ऐड कर लेंगे, दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे अच्छे कलर के लिए, ये स्किप कर सकते हैं आप। एक छोटी चम्मच के करीब काला नमक ऐड करेंगे बढ़िया स्वाद के लिए और बाकी के भुने पिसे मसाले ऐड कर लेंगे। अब इसके अंदर हम सरसों का तेल ऐड करेंगे लगभग एक कप के करीब। तेल को गर्म करके ठंडा करके ऐड करें। achar को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसके अंदर अदरक ऐड करेंगे। अदरक को धोकर सुखाकर छील कर इनके ऐसे जुलियंस करके हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। इससे achar बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा और हेल्दी भी। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तेल आवश्यकता अनुसार कम ज़्यादा किया जा सकता है। यहाँ पर अब आप इसकी रंगत देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा रसीला चटपटा achar बना है। इस achar की रंगत देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि achar कितना ज़्यादा टेस्टी होगा। इसे आप ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक हमें दें। इस achar को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम इसके अंदर एक चीज़ और ऐड करेंगे जिससे achar का स्वाद एकदम बदल जाएगा। एक बड़ा चम्मच शुगर चीनी ऐड करेंगे। चीनी ऐड करते ही achar की रंगत और स्वाद दोनों ही बदल जाते हैं। यदि आप शुगर ऐड करना नहीं चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बिना भी achar बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसे यूं ही छोड़ देंगे कुछ घंटों के लिए, उसके बाद देखते हैं। यहाँ पर तीन से चार घंटे बीत चुके हैं। मसाले तेल के साथ और जूसेस के साथ मिलकर अच्छे से फूल चुके हैं और ये achar रेडी है खाने के लिए। दोस्तों, इसे हम कैसे स्टोर करें कि achar लॉन्ग टाइम तक प्रिजर्व रहे। achar लंबे समय तक रूम टेम्परेचर पे ही सुरक्षित रहे, इसके लिए आप क्या करें, कोई कांच का जार ले लें या फिर चीनी मिट्टी का जार।
इन्हें आप अच्छे से गर्म पानी में धोएँ और अच्छे से कड़क धूप पे सुखा लें। उसके बाद ये जूसी achar इसके अंदर स्टोर करें। achar लंबे समय तक कमरे के तापमान पर सुरक्षित रहे, इसके लिए इसके अंदर कुछ प्रिजर्वेटिव ऐड किए जाते हैं, जैसे कि वाइट विनेगर, सिंथेटिक विनेगर जो चाउमीन वगैरह में यूज़ होता है, इसकी रेसिपी हमारे पास है। लेकिन हम इसके अंदर नेचुरल प्रिजर्वेटिव ही ऐड करेंगे, जैसे कि ऑयल, तेल। हम इसके अंदर इतना तेल पोर करेंगे कि achar तेल में डूबा रहे। achar को थोड़ा प्रेस करते हुए भरें ताकि achar में जो तेल है वो ऊपर सतह पर आ सके, और यदि achar में तेल कम है तो आवश्यकता पड़ने पर आप इसके अंदर ऊपर से तेल पोर कर सकते हैं। achar डालते टाइम बस कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखें कि achar में जो भी मटेरियल आप यूज़ कर रहे हैं उसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। achar बनने के बाद भी इसके अंदर एक भी बूंद पानी की नहीं जानी चाहिए। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। साथ ही साथ फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम में भी हमें फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।